दोस्तो एक बेहदी खुबसुनत लड़की जो अपनी पढ़ाई कम्प्लीट करने के बाद पुलीस डिपार्टमेंट में नौकरी ले रहती है नौकरी के दोरान बड़ी मांदाई से लोगों की सुवक्षा भी करती है पर आखिरकार एक दिन ऐसा समय आता है जब वैख खुद की सुवक्षा नहीं कर पाती है जिसकी वज़े से हमेशा हमेशा के लिए उसकी जिंदगी बरबाद हो जाती है पर जब इसकी असलियत लोगों को मालूम चलती है तो लोगों के अंदर गुस्सा फुड़ फुड़ कर बाहर निकलने लगता है वाके में दोस्तों आज की जो कहानी है आपको भी सोचने और समझने पर मजबूर कर देने वाली है नमसकार मैं कोल्दीप आज की सची घणनज़ा को सुनाए जा रहा हूँ दमोदर पुरा य dipli साल की होती है जो की पुलिस टेपाट्वन में कौंस्टेबल के पदपर नकरी करती है निलम की तेनाती श्री क्रिशन जनम स्थल पर सुबह सुबह के पांच बज़े से लेकर एक बज़े तक होती है बात कर रहा हूँ मैं चार अप्रैल 2019 की इस सुबह सुबह के करीब चार बज़ के तीस मिनट के आसपास निलम हर रोज की दर सुबह जल्दी उठती है फटा-फट प्यार होती है अपना लंच बॉक्स प्यार करने के बाद अपने बैक बैर रखती है और अपने घर से डूटी के लिए निकल जाती है घर से बाहर दामोतरपुरा के प्याउग के पास पहुँच जाती है क्योंकि यही पास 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 जो पुलिक की गाड़ी होती है वह आती है जिसमें बैट कर बाहर अपनी डूटी के लिए जाती है लेकिन पास बजने में अभी दस मिलन बाकी ही थे निलम जो होती है अपनी बस का इंतियार कर रही थी तब ही वहाँ पर एक काले रंकी कार पहुँची है जिस कार के अंदर लगभग 4-5 लोग बैठे हुए थे उसमें से एक लड़का कार का दर्वाजा खोलता है और अपने गाड़ी से बाहर निकलता है और निलम के पास आकर थोड़ी देर बातचीत करता है और बातचीत करने के दौरान अपने पास से तेजाब निकालता है और निलम के शरीर पर फैंक देता है और फिर वहाँ से काफी तेजी से जाकर गाड़ी में बैठ जाता है लेकिन जैसे इधर निलम के शरीर पर केमिकल पढ़ता है वहाँ दर्द को बरदास नहीं कर पाती है और जो जोड से चिलाने लगती है क्योंकि सुबह सुबह का टाइम था वहाँ पर रोड पर भी कुछ ज़्यादा लोग नहीं मुझूग थे लेकिन तभी वहाँ से एक अख़वार बेचने वाला बेखती साइकल से जा रहा होता है जैसे ही नीलम को इस अवस्ता में देखता है तुरंत ही वहीं पर रुख जाता है और नीलम को समालने की कोशिश करता है जो अख़वार बेचने वाला बेखती होता है वहाँ नीलम को भी समालने की कोशिश कर ही रहा था तब ही वह जो लड़के होते हैं जो कार में आये थे वह काफी तेजी से आते हैं और उन दोनों के उपर कार चरहने की कोशिश करते हैं लेकिन जो अखवार बेचने वाला देखती होता है अपने साथ साथ नीलम को भी काफी पूर्ती से बचा लेता है उसके बाद से वह कार सवार जो होते हैं वहां ते निकल जाते हैं लेकिन तब तक इधर जो नीलम के शरी का काफी कपरा होता है जल चुका था बगल में ही एक दुकान थी नीलम को जैसे ही इस अवस्ता में वैद देखता है अपने दुकान के अंदर से कुछ कपड़े निकाल कर लेकर आता है और वहाई निलम के शरीव पर डाल देता है साथ ही साथ इस बात की जनकारी पुलिस को देता है इधर पुलिस वाले को जैसे ही सूचना मिलती है पुलिस वाले अपनी टीम के साथ घटना सतर पहुंच जाते हैं और आनन फानल में नीलम को लेकर अस्पताल लेकर जाते हैं अस्पताल में जब उससे भर्ती कराया जाता है डॉक्टर जब नीलम को देखते हैं डॉक्टर जब नीलम को देखते हैं इसलिए पुलिस अब नीलम से इस पुली वारदात के बारे में पूस्ताज करना शुरू कर देते हैं। जो नीलम होती है, पुलिस वालों से कहती है कि साहब मेरे उपर कैमिकल फैकने वाला कोई और नहीं, बलकि संजे और उसके चार दोस्त है। संजे जिसकी उमर लगबग 26 साल के आसपास होती है, जो कि बुलन शहर के निमताबाद का रहने वाला होता है। पुलिस नीलम के तहरीर पर संजे और कित्यावत दोस्तों के उपर मुकर्दम दज कर देती है। और उसके बाद इस बाद की जनकारी नीलम के परिवार वालों को देती है। पुलिस नीलम से के वल उसके परिवार वाले ही मिल सकते हैं, उसके लावाव से कोई नहीं मिल सकता है। लेकिन तब तक जो यहाँ ख़बर होती है, शोसल मीडिया के माजन से, लोगों के सामने पहुंच जाती है। लोगों को जैसे ही पुलिस बारदात के बारे में मालूम चलता है, लोगों के अंदर बुस्ता बाहर निकनने लगता है। लोग पुलिस परशाशन के उपर तरह तरह के सवाल ख़ड़े करने लगते हैं। लोगों को कहना है कि जब पुलिस अपनी श्रक्षा खुद नहीं कर सकती है, तो भला आम आदमी की श्रक्षा कैसे करेगी। पुलिस प्रशाशन के उपर इस प्रकार से दवाब होता है कि पुलिस अब तुरंत ही संजी और उसके साथियों को गिरिफ्थार करने के लिए उसके घर चली जाती है तो जैसे इसके घर पहुंचती है तो मालूम चलता है कि संजी के साथ साथ जो उसके दोस्त होते हैं वो लोग अपने घट छोड़कर कहीं फरार हो चुके हैं पुलिस प्रशाशन के उपपर इस प्रकार से दवाब होता है कि पुलिस अब इन तमाम औरफियों को गरिप्तार करने के लिए पांस पीमों को गठन करती है तभी अगले दिन 5 अपराल 2019 को शाम के करीब 5 बज़े के आसपास एक खबरी ठाने पहुंच जाता है और संजे के एक दोस्त सोनू के बारे में बताता है पुलिस को जैसे ही सोनू के बारे में बारे में चलता है करीब 6 बजए के आसपास जो पोलिस होती है सोनु को गिप्तार कर लेती है और फिर सोनु से इत पूरी वाड़ात के बारे में पूस्ताच करती है। जो सोनू होता है पुलिस वालों से कहता है कि साहब नीलम के उपर संजे ने पेजा फैका था, पुलिस अब फुनू से संजे के बारे में फोस्ताज करती है, सोनू संजे का भी लोकेशन बता देता है, दरसल उस वक संजे जो होता है योमना पर शिपकर बैठा हुआ था, पु पुलिस के उपर गोलिये चलाने लगता है। मेरे से सुनने के बाद निलम के माता पिता को अपने कानों पर यकीन नहीं होता है। पुलिस के बाद से संजे को निलम से अपने दिल की बात कहता है। और कहती है कि ना मैं तुम से प्यार करती हूँ और ना ही मैं प्यार के चकर में पढ़ना चाती हूँ। जो निलम होती है जब इनकार कर देती है उसकी बाद जो संजे होता है। निलम के घर पहुंच जाता है और उसके माता पिता से निलम से शादी करने की बाद कहता है। लेकिन निलम के माता पिता भी शादी से सिर्फ इसलिए इनकार कर देते हैं। क्योंकि जो संजे होता है उनकी जात विरादरी का नहीं होता है। जैसे ही कुछ साल का सब्व गुजरता है। साल 2016 में निलम की उत्तर परदेश पुलिस में एक कॉंस्टिवल पर नौकरी मिल जाती है। नौकरी मिल जाने के बाद भी संजे जो होता है निलम का पीशा करना नहीं छोड़ता है। इसलिए निलम अब संजे से परिशान होकर अपना जो मुबाइल नंबर होती है उसको बदल देती है। नमबर तो बदल देती है लेकिन इसके बाउजित भी संजे को कैसे करके नीलम का जो दूसरा नमबर होता है वह है मिल जाता है और फिर उसे फोन करकर के बार बार उसे परिशान करने लगता है और जैसे ही एक साल गुजरता है जो नीलम का ट्रांसफर होता है मतरा शहर में हो साल 2018 में नीलम के तैनाती श्री क्रिशन जनम स्थल पर हो जाती है जहां पर उसकी डूटी सुबा पांच बज़े से लेकर एक बज़े तक होती है इसलिए नीलम जो होती है अब इसी दामोदक पुरा इलाके में एक किराया पर कमरा ले लेती है और अपने सयोगी नीतु के साथ वहां पर रहने लगती है जैसे ही साल 2018 आजाता है नीलम के जो परिवार वाले होते हैं उसकी शादी दूसरी जिगापत तैय कर देते हैं पर जैसे ही शादी को तैय कर देते हैं इस बात की जो जानकारी होती है संजे को मालूम चल जाती है संजे को जब मालूम चलता है कि नीलम की शादी तैय हो चुकी है और वह शादी करके दूसरे के पाद जाने वाली है इस बात को संजे बरदास्ट नहीं कर पाता है दरसल संजे सोचता है कि अगर निलम मेरी नहीं होती तो है दुनिया में किसी की भी नहीं हो पाईगी इसलिए जो संजे होता है निलम को इस दुनिया से हटाने का तै कर लेता है और फिर संजे नीलम को इस दुनिया देखाने के लिए अपने चार दोस्तों के पाद जाकर बात्शित करता है जो उसके चार दोस्त होते हैं उनमें से एक का नाम होता है सोनू और दूसरे का नाम होता है जिनोद कि नीलम कितने बज़े डूटी पर जाती है और कितने बज़े अपने घर वापस आती है जब संजे को मालूम चलता है कि नीलम सुबब 5 बज़े अपने घर से प्याओ के पास बस पकड़कर डूटी ले जाती है और एक बज़े अपने घर पर वापस आती है अब जो संजे होत में चार अप्रैल 2019 को सुबह सुबह पहुंच जाता है सुबह पांच बजने में अभी दस मिनट बाकी थे तभी जो निलम होती है अपनी बस का खड़ी इंतियार कर रही थी इससे पहले कि उसकी बस आप आती संजित जो है कार्ट निकल कर आता है और जा करके निलम से बाचित बाचार करता है दुरसल संजे निलम को काफी समझाने की कोशिश करता है कि तुम उसके शादी करों लेकिन निलम होती है अपने चित पर उतारू हो जाती है और कहती है कि मैं वहीं पर शादी करूँगी ज़हाँ मीरे माता पिता कहेंगे संजी जो होता है तमाम कोशिश कर लेता है जो निलम होती है उसकी बात नहीं मानती है जब उसकी बात नहीं मानती है तो संजी अपने पासर सिजाब को निकालता है और निलम के शरीर पर फैंक देता है और वहाँ से काफी पुर्टी से जाकर उस गाड़ी में बैठ जाता है तो रसल संजे ने पहले से यह सोच रखा था कि अगर उस केमिकल से निलम की मौत हो जाती है तो ठीक है अगर उसके बाद भी उसकी मौत नहीं होती है तो संजे अपने साथ एक हच्यार भी लेकर गया हुआ था इधर जैसा ही केमिकल फैंक देता है निलम काफी गंबी रवस्ता में वहीं पर गिर जाती है लेकिन निलम की मौत नहीं हो पाती है तब तक वहाँ पर एक अख़वार बेचने वाला बेचती जो होता है इधर संजे जब देखता है कि निलम अभी जिन्दा है संजे जो होता है अपने दोस्ते कहता है कि गाड़ी को निलम के ओपर चड़ा दो वहाँ से सब के सब गाड़ी को बड़ी तेजी से लेकर आते हैं पिलाल जो पुलिस वाले होता है इन आरोतियों को अपनी कश्चड़ी में लेकर जिला अदालक में पेश करते हैं जहांस उन्हें जेल भीज़ दे जाता है और उनको कड़ी सजा समय जाती है लेकिन इस पुलि घटना की वज़े से जो नीलम का शरीर होता है लगवग 45% हिसा जो उसका होता है शरीर का खराब हो चुका होता है जो नीलम होती है कैसे भी करके अपना जीवन को बेकित कर रही होती है दोस्तों इस पुरी घटना के बारे में आपका शोत है अपनी राय कॉमेंट बॉक्स पर जरूर दीजिए दोस्तों ये कहानी आप लोगों कैसी लगी अगर जरा सी भी अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए ताकि मेरा हसला बढ़ता रहे